पहला सवाल आपके लिए दे रखा है कि एक सबसे छोटी संख्या के अंकों का योग क्या होगा जिसे अगर हम 15, 18 और 42 इन तीन नंबर से डिवाइड करते तो हर एक सिचुएशन में हमें रिमाइंडर 8 मिल रहा है। और आपसे यह भी बोला गया है कि वो जो नंबर है वो 13 से कंप्लीटली डिविजिबल है, उस संख्या के अंकों पर बात की। ओके, तो चलो भाई अब इसको पता करने का, इसको सॉल्व करने के तरीके पर काम करें कि भाई इसे अगर हमें सॉल्व करना है, देखो इसकी अप्रोच तो आपको तरीका तो ऐसा सिखा दिया जाएगा कि आप सवाल को देखने के बाद में सीधा ऐसे टिक कर सकते हो कि भाई इसका जो आंसर है वो 26 है। और कई बच्चे जो पुराने बच्चे हैं उनको ये टेक्निक्स मैंने सिखा भी रखी है कि इस सवाल को करना कैसे है, है ना। तो इस तरीके से भी टिक कर लेंगे, लेकिन हमें सवाल का कॉन्सेप्ट सीखना बहुत जरूरी है मेरे भाई। कहते हैं ना कि अधूरा ज्ञान, little knowledge is a dangerous thing, बहुत खतरनाक चीज है। थोड़ी बहुत जानकारी जो मिलती है ना वो बहुत खतरनाक चीज है। जानकारी अगर रखनी है तो कंप्लीट जानकारी रखो, समझ गए। चलो भाई कार्यक्रम शुरू करें। तो सवाल आपको दे रखा है इन्होंने कि कोई नंबर है, पहले कॉन्सेप्ट समझ लो, हेडिंग डाल लो इस पे कॉन्सेप्ट, ठीक है, कि कॉन्सेप्ट क्या रहेगा, फिर हम लोग अप्रोच की बात करेंगे, राइट। चलो तो क्वेश्चन आपको दे रखा है कि कोई एक नंबर है, वो नंबर 15 और 18 और 42 इन तीन नंबर से कंप्लीटली डिविजिबल है। तो मेरे भाई सबसे पहले आपको करना पड़ेगा इन सभी का एलसीएम, 15, 18 एंड 42, इन सभी का एलसीएम निकालना है। तो एलसीएम निकालने का ये वाला जो तरीका आप लोग अप्लाई करते हो, ये तरीका हमने कब सीखा था? कक्षा 3 में, है ना। कक्षा 3 में ये तरीका सीखा था। अभी फिलहाल आप कर रहे हो एसएससी सीजीएल की प्रिपरेशन, मतलब ऑफिसर बनने जा रहे हो, तो कक्षा 3 के स्टूडेंट का लेवल और एक ऑफिसर का लेवल सेम नहीं होना चाहिए। तो मेरे हिसाब से इस तरीके से सॉल्व नहीं करना चाहिए। रीजन क्या है? क्योंकि ये तरीका आपका टाइम लेता है, टाइम ज्यादा लगता है इस तरीके से सवाल को सॉल्व करने में, और हमें टाइम ही सेव करना है। तो एलसीएम लेने का तरीका सीखो, क्योंकि एलसीएम आपको जगह जगह लेना पड़ेगा। टाइम एंड वर्क टॉपिक बिना एलसीएम के आगे ही नहीं बढ़ता है। नंबर सिस्टम में चलते हैं, एचसीएफ एलसीएम अपने आप में एक टॉपिक टॉपिक है, तो एक इंपॉर्टेंट चीज है। तो जल्दी से एलसीएम कैसे लें, हमेशा मेरे भाई प्राइम नंबर के पावर फैक्टर चेक किया करो। कैसे करें प्राइम नंबर के पावर फैक्टर चेक? जैसे सबसे छोटा प्राइम नंबर है हमारे पास 2, है ना, तो 2 का सबसे बड़ा पावर यहाँ पे क्या मिल रहा है? कुछ नहीं मिल रहा है। यहां पर हमें 2 मिल रहा है, यहां पर कितना मिल रहा है? बोले सर यहां पर भी हमें 2 मिल रहा है, तो इसका मतलब 2 का सबसे बड़ा पावर मिल गया हमें। अब बात करते हैं 3 के बारे में, तो 3 यहां पर मिल रहा है, बोले बिल्कुल मिल रहा है, यहां पर 3 मिल रहा है। अब 18 में 3 का कितना पावर मिल रहा है? बोले सर 3 का स्क्वायर मिल रहा है, 18 में 9 मिल रहा है, राइट। 18 में 9 मिल रहा है, मतलब क्या हो गया यहां से? बोले सर यहां पर 9 हो जाएगा, यहां 3, तो 3 का सबसे बड़ा पावर 3 9 3, मतलब 9 मिल रहा है। इसी तरीके से 5 का 5 हो जाएगा एंड 7 का 7, क्योंकि 42 में हमें 7 दिखाई पड़ रहा है। हो गया काम। ये आपका एलसीएम है मेरे, ये जो आपका है वैल्यू, ये आपका एलसीएम है। अब हमें क्या करना है, बस इनका मल्टीप्लाई करना है, तो 5 दूनी 10 और 9 सत्ते तिरसठ, एलसीएम हो जाएगा मेरे भाई 630।
630 हमने निकाल लिया एलसीएम। यहां तक क्लियर हुआ सभी को, यस और नो? अब इन्होंने क्या बोला है कि जब हम किसी नंबर में हम डिवाइड कर रहे हैं इन सभी से, तो हमें हर एक सिचुएशन में 8 रिमाइंडर मिल रहा है। अब यार 630 जो है वो तो कंप्लीटली डिविजिबल है, अगर हमें 8 रिमाइंडर चाहिए तो उस 8 रिमाइंडर के लिए क्या करें, तो आप कहोगे सर यहां से जो जनरल नंबर आएगा वो नंबर हो जाएगा 630x प्लस 8। अब इससे होगा क्या, जब हम इसे 15 से डिवाइड कर रहे हैं तो ये 630 पूरा पूरा कट जाएगा, रिमाइंडर 8। अगर हमने 18 से डिवाइड किया तब भी ये 630 पूरा पूरा कट जाएगा, रिमाइंडर 8। और अगर 42 से डिवाइड करें तब भी ये पूरा पूरा कट जाएगा और रिमाइंडर 8। तो ये हो गया आपका जनरल नंबर, जो आपका नंबर की जनरल फॉर्म है वो आपकी ये हो गई। क्लियर है यहां तक? अब इन्होंने बोला है कि ये जो नंबर है ये 13 से डिविजिबल है। अब तरीका मेरे भाई ये होता है कि हम यहां पर x की वैल्यू पुट करते हैं और फिर उस वैल्यू को पुट करने के बाद 13 से चेक करते हैं। अब आप खुद सोचो ना कि तरीका कितना गलत सिखाया गया है। अब करना क्या कि अगर हमने यहां पर x की वैल्यू रखी एक, बात समझना मेरे भाई, अगर हमने x की वैल्यू एक रखी तो नंबर हमारे पास आ जाएगा 638, राइट। X बराबर एक रखने पर 638 आ गया। फिर हमने इसे 13 से चेक किया, 13 से डिवाइड करेंगे तो ये कितने बार, चार बार जाएगा, यहां से 11 बच गया, 118 कैंसिल नहीं हो रहा है। अब क्या करें, बोले सर दो बार करो, x बराबर दो रखो। जब हमने x बराबर दो रखा तो ये हो गया 1260 और प्लस 8, ये हो जाएगा 1268, यही तो हुआ। फिर से क्या करना है, बोले सर फिर से 13 से चेक करेंगे, क्या 13 से कैंसिल हो रहा है, नहीं हो रहा है। मेरे भाई मुद्दा समझो, प्रॉब्लम क्या है इसमें, क्योंकि सर इसमें टाइम बहुत किल हो रहा है और अपने पास टाइम है कम, क्योंकि ये जो टाइम है ना, मैंने पहले ही बताया बहुत प्रीशियस टाइम है, इसको बहुत संभाल के खर्चा करना, इधर उधर की चीजों में बर्बाद मत कर देना, है ना। तो अब देखो करें क्या, बोले सर अगर हमें 13 से ही चेक करना है तो क्यों ना इसमें 13 से डिवाइड कर दो, जितना कट जाएगा हटा दो, बचा हुआ कैलकुलेट कर लेंगे। तो मेरे भाई अगर 630 में डिवाइड करो 13 से तो चार बार भाग जाएगा, 13 चौको बावन, 11 बचा मतलब 110 हो गया, और 13 अट्ठे 104। फाइनली क्या होगा, बोले सर 6 रिमाइंडर आएगा। यहां पर कितना रिमाइंडर आएगा, 6 रिमाइंडर आएगा, तो 6x plus eight will be your remainder. ये क्या हो गया, बोले सर ये रिमाइंडर हो गया, यस और नो। अगर मैंने 13 से इसे डिवाइड किया तो क्या ये रिमाइंडर हो जाएगा, राइट, ये आपका रिमाइंडर हो गया मेरे भाई। अब इन्होंने कहा है कि ये नंबर जो है ये 13 से डिविजिबल है, तो रिमाइंडर नहीं मिलना चाहिए। इसका मतलब अब x की ऐसी वैल्यू रखो जो 13 से पूरा पूरा कट जाए। मेरे भाई आप बताओ, कैलकुलेशन पहले से आपकी आसान हो गई या नहीं हो गई? कैलकुलेशन पहले से आसान है। अब अगर x बराबर हमने एक रखा तो आठ छह चौदह नहीं हो रहा है, x बराबर दो रखा बारह आठ बीस नहीं हो रहा है, x बराबर तीन रखा अट्ठारह और आठ छब्बीस, ये पूरा पूरा कट जाएगा, तेरह से कट रहा है। इसका मतलब क्या हो गया, बोले सर x बराबर तीन से सेटिस्फाई करेगा। क्या हो जाएगा इसका मतलब, बोले सर इसका मतलब हो गया x बराबर तीन से सेटिस्फाई करेगा। मेरे भाई अब x बराबर तीन यहां पर रख दीजिए, आपका नंबर कितना हो जाएगा? बोले सर जब x बराबर तीन रखेंगे तो छह तिया अठारह, अठारह सौ नब्बे प्लस आठ, अठारह सौ नब्बे प्लस आठ, ये नंबर हो जाएगा अठारह सौ अट्ठानवे। ये नंबर हो जाएगा अठारह सौ अट्ठानवे। और इन्होंने आपसे पूछा है कि मुझे इस नंबर के अंकों का योग बताइए। अब हमें क्या करना है, इस जो नंबर हमने फाइनली निकाल लिया ये वो नंबर है आपका जो 15, 18 और 42 से डिवाइड करने पर हर एक सिचुएशन में 8 रिमाइंडर देगा और ये नंबर 13 से कंप्लीटली डिविजिबल भी है, राइट। अब क्या करना है, बोले अगर ये 13 से डिविजिबल है इसके अंकों का योग आठ एक नौ नौ अठारह आठ छब्बीस, ऑप्शन डी करेक्ट है। ये हो गया इस सवाल को सॉल्व करने कॉन्सेप्ट। और ये सवाल मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन में से एक है। ये क्वेश्चन मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन में से एक है मेरे भाई, अच्छे तरीके से इसके कॉन्सेप्ट को समझ लेना। अभी आपको आज के ही सेशन में इस सवाल के कम से कम चार पांच सवाल की प्रैक्टिस भी करवानी है। अब मेरे भाई जरा अप्रोच पर चलते हैं, तो एक चीज जरा समझने वाली बात है, नोटिस करने वाली बात है कि इस नंबर को हम डिवाइड कर रहे हैं 18 से। इस नंबर को हम डिवाइड कर रहे हैं किससे? 18 से। काम वाली चीज तो यही है, है ना। हमने क्या करना है, इसे 18 से जब डिवाइड कर रहे हैं तो हमें रिमाइंडर 8 मिल रहा है। मेरे भाई 18 में होता है 9, 9 इंटू टू, और 9 का डिविजिबिलिटी आप सभी को पता है। 18 में होता है 9 और 9 का डिविजिबिलिटी आप सभी को पता है। आप सभी को मालूम है कि 9 की डिविजिबिलिटी में अंकों का योग 9 से कटना चाहिए। और अगर ये कह रहा है कि नहीं 8 रिमाइंडर आ रहा है तो इसका मतलब अंकों का योग में जब हम भाग करेंगे 9 से तो रिमाइंडर 8 आना चाहिए। ये आपकी अप्रोच है। ये अप्रोच आपकी तब लगेगी क्योंकि इन्होंने हमसे पहले से ही पूछ रखा है सम ऑफ डिजिट, और सम ऑफ डिजिट का कॉन्सेप्ट कहां पर लगता है? बोले 3 और 9 की डिविजिबिलिटी पर। हमें दिख गया यहां पर 9 दिखाई पड़ रहा है तो हमने सम ऑफ डिजिट निकाला, अपने ऑप्शन पे गए। जब 25 में 9 से भाग करेंगे 18 कट जाएगा, 7 रिमाइंडर आएगा। क्वेश्चन तो कह रहा है 8 चाहिए, गलत हो गया। 24 में भाग करेंगे 6 रिमाइंडर आएगा, ये भी गलत है। 22 में गए तो 22 में जब आपने 9 से भाग किया 18 कट जाएगा, कितना रिमाइंडर आएगा? 4 रिमाइंडर आएगा, ये भी गलत है। जब आप 26 पे पहुंचते हो ना मेरे भाई, 9 से डिवाइड करोगे 18 कट जाएगा और आपके पास 8 रिमाइंडर, कंडीशन सेटिस्फाई। तो ये हो गई इस सवाल को लगाने की अप्रोच। इसी तरीके का एक सवाल है और ये सवाल अब आप लोगों को लगाना है। सेम क्वेश्चन है आपके लिए कि नंबर आपको दे रखा है कि जब एक संख्या को हम 12, 16, 18, 20 एंड 25 से डिवाइड कर रहे हैं तो हमें हर एक सिचुएशन में 4 रिमाइंडर मिल रहे हैं, राइट। अब आपसे बोला गया लेकिन ये नंबर 7 से डिविजिबल है, बात समझना मेरे भाई, तो इस संख्या के हजारवें स्थान पर क्या होगा? ये क्वेश्चन एसएससी सीजीएल मेंस में आया हुआ सवाल है। 11 सितंबर 2019 को जो मेंस का पेपर हुआ था उस में आया हुआ सवाल है। और आप खुद समझो जो तरीका आपको सिखाया गया उस तरीके से सवाल कितनी आसानी से लगेगा।
राइट। तो अब करना क्या है हमें इस सवाल के लिए, जरा एक बार बताओ कमेंट करके कि हमें करना क्या है इस सवाल में। सबसे पहला काम मेरे भाई, हमें 12, 16, 18, 20 एंड 25 का एलसीएम लेना है। और एलसीएम लेने का तरीका जो आपको सिखाया वो अप्लाई करो, क्योंकि अगर आपने टेबल वाला तरीका लगाया ना तो आपको सॉल्व करने में टाइम लग जाएगा और इतनी देर में आपका कॉम्पिटिटर आपसे आगे निकल जाएगा, नौकरी ले जाएगा, है ना। फिर आपका इंस्पेक्टर बनने का सपना सपना रह जाएगा और हमें सपने को जीने का कोई शौक नहीं है, हमें सपने को हकीकत में बदलने का जुनून है। तो इसलिए आप लोग बेहतर तरीके से पढ़ाई करो। ओके, चलिए भाई हम लोग बात करते हैं कि यहां से हमें अगर एलसीएम निकालना है, अब दो का सबसे बड़ा पावर फैक्टर कौन मिल रहा है? 12 में हमें मिल रहा है दो का सबसे बड़ा पावर फैक्टर, मेरे भाई समझना, हमें 12 में मिल रहा है 4, क्योंकि चार तिया बारह। ओके, 16 अपने आप में 2 का एक पावर फैक्टर है, 18 में हमें 2 मिल रहा है, 20 में हमें 4 मिल रहा है और यहां पर हमें कुछ नहीं मिल रहा है। तो 2 का सबसे बड़ा पावर फैक्टर कितना मिल गया आपको? सर 16 मिल गया। बात समझ में आई या नहीं? यस और नो? 2 का सबसे बड़ा पावर फैक्टर कितना मिल गया? बोले सर 16 मिल गया। और ये चीज आप देख के ही पता लगा सकते हो, राइट। चलिए अब इसके बाद में 3 के पावर फैक्टर की बात करें तो हमें यहां पर 9 मिल रहा है, 3 का सबसे बड़ा पावर फैक्टर। 5 के बारे में बात करें तो डायरेक्टली 25 ही रखा है और इन 2 3 5 के अलावा और कोई नंबर हमें यहां पर प्राइम नंबर दिख नहीं रहा है। 2 3 और 5 के अलावा और कोई भी प्राइम नंबर हमें यहां पर दिख नहीं रहा है। इसका मतलब यही हो जाएगा आपका एलसीएम। मल्टीप्लाई कैसे करना है तो मेरे भाई देखो 16 को हम अगर ब्रेक कर लेते हैं 4 इंटू फोर में, देखो यही तरीके होते हैं जो आपसे बोले जाते हैं कैलकुलेशन की शॉर्ट ट्रिक, है ना। ये सब तरीके होते हैं कैलकुलेशन को जल्दी और आसान करने के, कि भाई हम 16 को अगर हमने 4 और 4 में ब्रेक कर लिया तो अब होगा क्या? बोले सर चार गुणे पच्चीस ये बना देगा 100 और बचा हुआ नौ गुणे चार ये कितना हो जाएगा 3600। तो आपका एलसीएम हो गया मेरे भाई 3600। एलसीएम हो जाएगा मेरे भाई 3600। ये एलसीएम आ गया आपका। अब इन्होंने कहा है कि इस नंबर को जब हम डिवाइड करते हैं इन सभी से तो हर एक सिचुएशन में 4 रिमाइंडर आता है। Then what is the general equation of your number? तो आप कहोगे सर हमारा जो जनरल इक्वेशन हो जाएगा नंबर का वो हो जाएगा 3600 एक्स और 4 रिमाइंडर का है तो ये 4 रिमाइंडर, ये हमारा जनरल नंबर है। बोलो हाँ या ना, ये हमारा नंबर है, राइट। लेकिन इन्होंने एक बात और बोली कि ये नंबर हर हालत में 7 से डिविजिबल है, तो भाई इसको और संभाल लेते हैं। अब 7 की डिविजिबिलिटी 7 से डिवाइड करो, रिमाइंडर जो भी आए रख देना। 7 से डिवाइड करो, रिमाइंडर जो भी आए रख देना। तो 7 से डिवाइड किया, 7 पंचे 35 खत्म, एक बचा 10 हो जाएगा, सात एकम सात, तीन बचा सात चौको अट्ठाईस, मतलब टू एक्स प्लस फोर, ये रिमाइंडर आया। सात से डिवाइड करने पर रिमाइंडर आया टू एक्स प्लस फोर, जबकि क्वेश्चन कह रहा है कि हमारा जो नंबर है वो सात से कंप्लीटली डिविजिबल है, ये रिमाइंडर नहीं आना चाहिए। तो अब x की ऐसी वैल्यू रखो जो ये सात से डिविजिबल हो जाए, सात से कट जाए। X बराबर अगर एक रखा तो दो और चार छह नहीं हो रहा है, x बराबर दो रखने पर आठ हो जाएगा, x बराबर तीन रखने पर कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा, x बराबर चार रखने पर बारह हो जाएगा। अभी भी सात से नहीं कट रहा है, लेकिन जब हम x बराबर पांच रखेंगे ना मेरे भाई, तो ये हो जाएगा चौदह, फोर्टीन हो जाएगा, जो सेवन से कंप्लीटली डिविजिबल है। बात समझे या नहीं? जो सेवन से कंप्लीटली डिविजिबल है, that means x is equal to five. X बराबर कितना हो जाएगा, पांच। अब x बराबर पांच अगर यहां रख दिया तो आपका नंबर हो जाएगा मेरे भाई, यहां से x बराबर पांच रखने पर अगर हमने x बराबर पांच रखा तो नंबर हो जाएगा छत्तीस सौ गुणे पांच और प्लस का चार और प्लस का चार, राइट। सॉल्व करोगे ये हो जाएगा अट्ठारह हजार चार। कितना हो जाएगा, अट्ठारह हजार चार। और ये वो आपका यूनिक नंबर है, ये वो आपका यूनिक नहीं, सबसे छोटा नंबर है जिसे जब हम बारह, सोलह, अठारह, बीस या पच्चीस से डिवाइड करते हैं तो ये चार रिमाइंडर दे रहा है और ये सेवन से कंप्लीटली डिविजिबल है। बात सभी को समझ में आई या नहीं आई? देखो सवाल वो सीखो जो आपके एग्जाम में आते हैं, जिन सवालों पर आपका सिलेक्शन डिपेंड करता है। अदरवाइज यूट्यूब बहुत बड़ा समंदर है, यहां पर दुनिया भर के सवाल दिखाए जाएंगे आपको, ऐसे ऐसे सवाल दिखाए जाएंगे जिनका आपके एग्जाम से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं होगा, और फिर भी आपसे कहा जाएगा बोले ये सवाल सीख लो, बहुत धांसू ट्रिक है, है ना। आप हो एक एस्पिरेंट, आपका फोकस है अपने एक एग्जाम पर। कल आपको एग्जाम्पल दिया था ना कि आपका जो टारगेट है वो सेट होना चाहिए कि आपको किस चीज की प्रिपरेशन करनी है। एसएससी सीजीएल के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसके मॉक टेस्ट लगाओ, उसका प्रीवियस ईयर पेपर लगाओ। प्रीवियस ईयर पेपर से क्या होता है, हमें पता लगता है कि एग्जाम किस तरीके का है, कौन से सवाल ज्यादा आते हैं, कौन से सवाल कम आते हैं और सवाल किस लेवल के होते हैं। आप खुद जज कर पाओगे कि हमें क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, राइट। तो चलो भाई, नंबर हमारे पास आ गया अट्ठारह हजार चार। अब हम लोग बात करते हैं, इन्होंने हमसे पूछा है then what is the digit at the thousands place in x, मतलब इसमें हजारवें स्थान पर कौन सी डिजिट रखी है ये आपसे पूछा। तो अगर हम हजारवें स्थान की बात करें तो आपको पता है ये इकाई होता है, दहाई, सैकड़ा, और फिर हजारवें नंबर पे कितना रखा हुआ है, आठ। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, हजारवें नंबर पे आठ रखा है, तो इसका मतलब ऑप्शन सेकंड करेक्ट है। ये सवाल है एसएससी सीजीएल का।